नमस्कार, आप देख रहे हैं HS BIHAR, मैं हूं आदेशपुरी। देश में 22 मार्च से लॉकडाउन लगाया गया और पूरे देश की सारी व्यवस्थाओं को बंद कर दिया गया। Railway जो कि अपने स्थापना के बाद से आज तक कभी भी बंद नहीं हुआ था, इस लॉकडाउन के दौरान इसे भी पूरी तरह बंद कर दिया गया और केवल माल गाड़ियों के लिए ही रूट को खोला गया। आपको बताते चले कि Railway जो है लगातार अभी छः महीने से लगभग बंद ही चल रही है। बहुत नाम मात्र की ट्रेनें हैं जो चल रही है और सरकार जो है इसे फेज बाई फेज में ज़रूरत के मुताबिक इसे खोल रही है, क्योंकि पूरे देश में कोरोना महामारी फैला हुआ है और ऐसे में यात्रियों के एक जगह से दूसरे जगह जाने से महामारी का विस्तार हो सकता है या इसकी जो क्षमता है और ज़्यादा बढ़ सकता है, इसके दायरे में ज़्यादा लोग आ सकते हैं। लेकिन इन सब के बीच में Railway जो है फिर से इनको नए तरीके से खोलने का प्रयास जारी कर दिया है। आपको बताते चले हम कि आईआईटी बॉम्बे के सहयोग से जीरो बेस्ड टाइम टेबल को तैयार किया जा रहा है। जीरो बेस्ड टाइम टेबल में जो नई बातें निकल के सामने आ रही हैं, इनसे ये पता चल रहा है, जो सूत्रों के हवाले से खबरें आ रही हैं कि 500 ट्रेनें जो हैं जिसको ख़त्म किया जा सकता है, तो वही 10,000 जो स्टॉपेज हैं उसको भी ख़त्म किया जा सकता है। सबसे पहले हम आपको बताते हैं जीरो बेस्ड जो टाइम टेबल वो है क्या। ये मोटे शब्दों में कहा जाए तो ये टाइम टेबल है कि नया टाइम टेबल बनाना, पूरी तरह से नया बनाना। इस तरह हम लोग जानते हैं कि हर एक साल एक जुलाई को Railway जो है अपना टाइम टेबल में परिवर्तन करती थी और नया टाइम टेबल लेकर आती थी। लेकिन चूँकि लॉकडाउन के कारण पूरी तरह Railway बंद रहा, तो ये जो नया टाइम टेबल आ रहा है इसमें पूरी तरह से उसका बदलाव आप देखेंगे। इसमें वैसी ट्रेनों को ख़त्म किया जाएगा जिनसे आमदनी बहुत कम होती है या फिर जिससे बहुत कम लोग सफ़र करते हैं। फिर से वैसे स्टेशनों को भी ख़त्म किया जाएगा जिसमें बहुत कम आमदनी टिकट कटते हैं वहाँ पर, या फिर वहाँ पर बहुत कम लोग चढ़ते हैं या उतरते हैं। एक तरह से कहें तो जीरो बेस्ड जो टाइम टेबल है इससे ट्रेनों की रफ्तार तेज होगी और लंबी दूरी तक जो ट्रेनें हैं वो नॉन स्टॉप चल सकेंगी। आपको हम बताते चलें कि जीरो बेस्ड टाइम टेबल के तहत Railway जो है 1500 करोड़ रुपए का अपना जो आमदनी है वो बढ़ाना चाहती है और ऐसा करने से उनका आमदनी बढ़ भी सकता है। और इसीलिए Railway बिना किसी अन्य चार्ज लगाए हुए या फिर किराए में किसी तरह का बढ़ोतरी किए बगैर इसे अपनाना चाहती है, इसे लागू करना चाहती है और बहुत जल्दी जो है ये टाइम टेबल जो है उसे जारी कर दिया जाएगा। आपको हम बताते चलें कि कितने ऐसे ट्रेन हैं जो कि किसी राजनीतिक विचार के अनुसार चलते हैं या फिर सामाजिक दायित्व के लिए चलते हैं, लेकिन उनसे आमदनी नहीं होती है। और इन ट्रेनों को इसलिए बंद नहीं किया जाता है ताकि लोग हैं आलोचना करेंगे, विरोध करेंगे, लेकिन Railway को इससे कोई फ़ायदा नहीं है और न ही बहुत ज़्यादा पैसेंजर इसका लाभ उठा पाते हैं ट्रेनों को। तो वैसी ट्रेनों को ख़त्म किया जाएगा। आपको बताते चले, बिहार जो है मेन ट्रेन रूट में आता है। यहाँ से सैकड़ों ट्रेनें जो हैं रोज़ खुलती हैं, जो देश के विभिन्न शहरों में जाती हैं और आती हैं। तो ऐसे में जो ट्रेनें कैंसिल की जाएगी उसमें बिहार की भी बहुत सारी ट्रेनें होंगी, या फिर जो स्टॉपेज को ख़त्म किए जाएंगे उसके जद में भी बिहार के सैकड़ों स्टेशन आ सकते हैं। आपको बता चले दस हज़ार जो स्टॉपेज हैं वो इसके चलते बाधित होंगी। वही इसके अलावा आपको हम बताएं तो नई टाइम टेबल के जरिए पंद्रह प्रतिशत फ्रेट ट्रेनों के लिए जगह बनाई जाएगी, जिससे वो विशेष तौर पर विशेष कॉरिडोर पर तेज़ स्पीड से चल सके। इसके अलावा पूरे रेल नेटवर्क में ट्रेनों को के कम होने से पैसेंजर ट्रेन की रफ्तार भी 10 प्रतिशत तक बढ़ने की उम्मीद जताई जा रही है। एक सौ इक्यावन ट्रेन प्राइवेट चलेंगी जो जीरो बेस्ड टाइम टेबल का ही हिस्सा बनेंगी। इसके अलावा आपको हम बताते चले 119 रूट पर प्राइवेट ट्रेन्स 2019 से चलेंगी। हाल्ट की संख्या घट सकती है, जिससे ट्रेवल टाइम कम होगा और ट्रेन लंबी दूरी तक नॉन स्टॉप चलेंगे। इसके अलावा आपको हम बताते चलें कि Railway जो है लगातार अपने आधुनिकीकरण और स्ट्रक्चरल जो चेंजेज है उसमें लगी हुई है। हाई स्पीड ट्रेनें बनाई जा रही हैं, यहाँ पर पटरियों को हाई स्पीड लेवल तक ट्रेन चलने लायक बनाया जा रहा है। इसके अलावा नई बोगी बनाई जा रही हैं जो उसमें काफ़ी सुविधाओं का ध्यान रखा गया है। इसके अलावा जो बोगियाँ बन रही हैं उसमें ये प्रयास किया जा रहा है कि वो अंतर्राष्ट्रीय दर्जे की हो, जिसमें जिससे कि भारतीय Railway का जो स्थिति है वो विश्व स्तरीय बन सके। तो ये जीरो बेस्ड टाइम टेबल जो है इसे Railway बहुत जल्दी जारी करेगी और इससे जो है बहुत सारे ट्रेन और बहुत सारे जो स्टेशन हैं, हॉल्ट हैं, वो प्रभावित हो सकते हैं, उनका नाम हट सकता है क्योंकि उनके ज़रिए Railway की कमाई नहीं होती है। आपको हम बताते चले कि Railway की स्थिति जो है अभी बहुत ख़राब चल रही है। Railway विभाग के अनुसार उनके जो राजस्व है उनमें 60 प्रतिशत की कमी आई है, जिसके कारण भर्तियों पर रोक लग गया है। आपको बताते चलें कि आरआरबी के तहत भर्ती होने वाले एक लाख तीन हज़ार ग्रुप डी के और पैंतीस हज़ार एनटीपीसी के छात्र जो कि बहुत समय से अपनी परीक्षा का इंतज़ार कर रहे हैं, लेकिन Railway बोर्ड के द्वारा अभी तक कोई भी सूचना नहीं दी जा रही है। और Railway के द्वारा ये कहा भी गया कि उनके पास उतने अभी धन नहीं है, उतने रिसोर्स नहीं है कि वो नौकरियां नहीं दे सके। और इतना तक कहा गया कि अगले दो तीन सालों तक कोई भी वैकेंसी नहीं निकाली जाएगी और Railway भी अपनी खर्च जो है घटाने की कोशिश कर रहा है। इन सब के बीच ये जीरो बेस्ड टाइम टेबल जो है Railway बहुत जल्द जारी करेगा, जिसमें ट्रेनों की संख्या तो कम होगी, लेकिन जो ट्रेन की रफ्तार होगी, स्टॉपेज होगी, वो कम होगा। अब देखने वाली बात है कि जो जीरो बेस्ड टाइम टेबल है, ये Railway को कितना मजबूत करता है आर्थिक दृष्टि से, और फिर से जो यात्री हैं उनको कितना संतुष्ट करता है और उनके यात्रा को कितना आसान बनाता है, ये समय बताएगा। लेकिन अभी जो खबरें आ रही हैं उनके मुताबिक जो है 500 ट्रेनें और 10,000 स्टॉपेज प्रभावित होंगे जीरो बेस्ड टाइम टेबल से। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल HS BIHAR को सब्सक्राइब जरूर करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।